दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में चुनावी नगाड़ा इस समय दनादन बज रहा है। प्रत्याशियों की सूचियां जारी हो रही हैं, नॉमिनेशन फॉर्म की तैयारियां शुरू हो गई हैं। आज पांच तारीख है, नॉमिनेशन का पहला दिन, और आज प्रमुख नामांकन जो हो रहा है वो दुष्यंत चौटाला कर रहे हैं उचाना विधानसभा सीट से। दोस्तों, चुनाव के अंदर सब कुछ होता है। चुनाव के अंदर जाति होती है, धर्म होती है, गांव होती है, गोत्र होती है, पाल होता है, क्षेत्र होता है, इलाका होता है, और इन सबको लेकर के चुनावी समीकरण बनते हैं। और उन चुनावी समीकरणों के सहारे राजनीतिक दल चुनावी वैतरणी पार करने की रणनीति बनाते हैं। भारतीय जनता पार्टी की सड़सठ सदस्यीय लिस्ट आ गई है, जिसमें सड़सठ लोगों को विधानसभा का टिकट मिल गया है, यानी कि तेईस सीटें बाकी रह गई। इन सड़सठ सीटों के अंदर कास्ट वाइज क्या समीकरण है आपसे अलग वीडियो में चर्चा करूंगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में हूं केवल दो विधानसभाओं को लेकर। वो विधानसभा है पृथला और Palwal. Palwal और पृथला विधानसभा जो दो हज़ार पाँच के चुनाव तक एक ही विधानसभा हुआ करती थी, उसके बाद में वो अलग-अलग हुई। दो हज़ार नौ के चुनाव में पहला चुनाव हुआ। और जिस मुद्दे पर आपसे मैं बातचीत में हूं वो ये है कि इन दोनों विधानसभाओं पर अगर आप माने तो लगभग ढाई दशक बाद, ढाई दशक बाद ब्राह्मण समाज का नंबर आया है। ब्राह्मण समाज के नेताओं को टिकट मिले हैं। हालांकि बहुजन समाज पार्टी ने तो टिकट दिए, लेकिन कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी, ये जो दो प्रमुख बड़ी राजनीतिक पार्टियां हैं, अगर इनकी बात करें तो इन राजनीतिक दलों में दो हज़ार के चुनाव के बाद किसी चुनाव में ब्राह्मण नेता को ना कांग्रेस ने ना भाजपा ने टिकट दिया था। आपसे पहले बात Palwal विधानसभा की कर लें, क्योंकि Prithla Palwal से निकलकर बना हुआ है। Prithla विधानसभा के अंदर लगभग पैंतीस सैंतीस परसेंट जो गांव है, इलाका है, वो Palwal का है और बाकी बल्लभगढ़ विधानसभा क्षेत्र का है। जो मैं आपको बता रहा हूं कि Palwal विधानसभा के अंदर लगभग दो दशक से ज़्यादा हो गए, ढाई दशक होने जा रहे हैं, जब ब्राह्मण समाज को किसी प्रमुख राजनीतिक दल जो कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी होते हैं, इन्होंने अपना नुमाइंदा नहीं बनाया। मैं अगर आपको सिलसिलेवार बताऊं तो दो हज़ार के चुनाव में, वर्ष दो हज़ार में जो विधानसभा का चुनाव हुआ था, उस चुनाव के अंदर कांग्रेस पार्टी ने पंडित योगेश गौड़ को, जो आजकल फरीदाबाद सक्रिय हैं, उनके बेटे सुमित गौड़, पंडित योगेश गौड़ को Palwal विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस का कैंडिडेट बनाया था दो हज़ार के चुनाव में।
2005, 2009, 2014, 2019 इन चार चुनाव में लगातार कांग्रेस के जो कैंडिडेट हुए वो करण सिंह दलाल हुए। 2005 में करण सिंह दलाल को टिकट मिला, चुनाव जीत गए। 2009 में करण सिंह दलाल को कांग्रेस का टिकट मिला, चुनाव हार गए। 2014 में करण सिंह दलाल को कांग्रेस का टिकट मिला, फिर चुनाव जीत गए। 2019 में करण सिंह दलाल को टिकट मिला कांग्रेस का, वो हार गए। यानी कि पांच बार विधायक बनने वाले करण सिंह दलाल 2000 के बाद में, जो 2005 के बाद चुनाव हुए, 5 और 14 ये जीते, 9 और 19 ये हारे। अब आपसे मैं बात कर लूं कि भारतीय जनता पार्टी ने टिकट किसको दिया, तो अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो 2000 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का हरियाणा के अंदर इंडियन नेशनल लोकदल के साथ समझौता था, गठबंधन में चुनाव लड़े थे और गठबंधन में चुनाव लड़ते हुए ये सीट पलवल की विधानसभा सीट इंडियन नेशनल लोकदल के खाते में थी। 2005 के चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर संजय डागर को अपना कैंडिडेट बनाया था, झाड़ सैंतली गांव के संजय डागर। 2009 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने पलवल से अनंगपाल बैंसला को अपना कैंडिडेट बनाया था। दिल्ली से आकर राजनीति करने आए थे, बैंसलात के नाम पर उनको टिकट मिला था। 2014 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने दीपक मंगला को अपना कैंडिडेट बनाया था, जो चुनाव विधानसभा का 2014 में हार गए। 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने दीपक मंगला को फिर से कैंडिडेट बनाया, वो उस चुनाव में जीत गए, उन्होंने करण सिंह दलाल को हरा दिया। अब 2024, 2024 में भारतीय जनता पार्टी ने पलवल से गौरव गौतम के रूप में ब्राह्मण चेहरा विधानसभा चुनाव में उतारा है। यानी कि पलवल विधानसभा जहां पर 2000 के चुनाव के बाद ब्राह्मण चेहरे को प्रतिनिधित्व नहीं दिया था, ना कांग्रेस ना भाजपा ने, अब भारतीय जनता पार्टी ने एक ब्राह्मण नेता को अपना चेहरा बनाया है। अगर मैं आपसे बात पृथला की करूं तो पृथला को आप यूं जोड़ लें कि 2005 के चुनाव तक पृथला पलवल जिले का हिस्सा था, 2005 के चुनाव तक। 2009 में पृथला में पहला चुनाव हुआ था। मैंने आपको 2000 के चुनाव से लेकर के बताया पलवल विधानसभा का। अगर उससे पहले भी चलें तो उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ छियानवे, इन तीन चुनावों में कांग्रेस ने लगातार ब्राह्मण कैंडिडेट दिया था। यानी कि कांग्रेस की तरफ से लगातार चार बार ब्राह्मण कैंडिडेट था, उन्नीस सौ सत्तासी, इक्यानवे, छियानवे और 2000 के चुनाव में। 2005, 2009, 2014, 2019 एक ही कैंडिडेट करण दलाल, जो उससे पहले यानी कि उन्नीस सौ सत्तासी, इक्यानवे, छियानवे में बता रहा था आपको, तो उन्नीस सौ सत्तासी में कांग्रेस पार्टी ने पंडित किशन चंद दीक्षित को पलवल से अपना कैंडिडेट बनाया था। उन्नीस सौ सत्तासी के चुनाव में सुभाष कत्याल से किशन चंद दीक्षित चुनाव हार गए थे। उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने पंडित नित्यानंद शर्मा को अपना कैंडिडेट बनाया था। खांबी गांव के पंडित नित्यानंद शर्मा आते हैं और उनके पिता स्वर्गीय पंडित तोहीराम भारद्वाज हरियाणा सरकार में वजीर रहे थे।
उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने फिर से पंडित किशन चंद दीक्षित को टिकट दिया और पंडित किशन चंद दीक्षित उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में तीसरे नंबर पर आए, चुनाव हार गए उसमें भी। 2000 का चुनाव जो कांग्रेस पार्टी ने योगेश गौड़ को दिया तो योगेश गौड़ भी चुनाव हारे और योगेश गौड़ का नंबर बहुत पीछे चला गया। अब मैं आपसे पृथला की बात बता दूं तो पृथला विधानसभा जो 2009 के चुनाव में अस्तित्व में आई, 2009 के चुनाव में पृथला विधानसभा पहली बार अस्तित्व में आई, तो भारतीय जनता पार्टी ने तीनों चुनाव में 2009, 2014, 2019 तीनों ही चुनाव में राजपूत क्षत्रिय समाज के नेता को टिकट दिया। 2009 और 2014 में नैनपाल रावत को टिकट दिया गया और 2019 के चुनाव में नैनपाल रावत का टिकट भारतीय जनता पार्टी ने काट दिया। उनके स्थान पर टिकट दिया सोहनपाल छोकर को, वो भी राजपूत समाज से थे। लेकिन 2019 का चुनाव नैनपाल रावत निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए जीत गए। 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने पहली बार ब्राह्मण चेहरे को मैदान में उतारा है और वो है पंडित टेकचंद शर्मा। 2014 के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी से विधायक बने टेकचंद शर्मा, उनको भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंडिडेट बनाया है 2024 के लिए। वहीं नैनपाल रावत, जिनका टिकट मैं कटना तो नहीं कहूंगा क्योंकि टिकट तो उनका 2019 में ही कट गया था भारतीय जनता पार्टी से, निर्दलीय थे वो। टिकट अगर कटने की बात आएगी तो फिर सोहनपाल छोकर का टिकट कटा, क्योंकि 2019 के चुनाव में सोहनपाल छोकर कैंडिडेट थे भारतीय जनता पार्टी के। तो जो नैनपाल रावत 2019 के चुनाव में निर्दलीय विधायक बने थे, हवाई जहाज में उड़कर पहुंचे थे चंडीगढ़, नैनपाल रावत का टिकट कटने के बाद अब उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं की पंचायत बुलाई है। कुछ लोग कह रहे हैं वो निर्दलीय चुनाव लड़ सकते हैं, कुछ कह रहे हैं कि पंचायत में फैसला होगा। और जो मैं बता रहा हूं आपको, पृथला विधानसभा में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने ब्राह्मण चेहरे के रूप में टेकचंद शर्मा को अपना नुमाइंदा बनाकर भेज दिया। अगर मैं आपसे बात करूं कांग्रेस की, तो कांग्रेस ने यहां पर तीनों ही चुनाव में 2009, 2014, 2019 तीनों ही चुनाव में रघुवीर सिंह तेवतिया, रघुवीरा पर अपना भरोसा जताया। तीनों चुनाव में रघुवीर सिंह तेवतिया कैंडिडेट हुए। ये बात जरूर है दोस्तों कि पृथला विधानसभा के लिए भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, जो दोनों पार्टियों ने ब्राह्मण समाज पर ध्यान नहीं दिया था, बहुजन समाज पार्टी ने जरूर इन तीनों ही चुनावों में ब्राह्मण समाज को अपना चेहरा बनाया। 2009 के चुनाव में ब्राह्मण समाज से ही टेकचंद शर्मा बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े, चुनाव हार गए। 2014 में भी बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर टेकचंद शर्मा ही चुनाव लड़े, चुनाव जीत गए, विधायक बन गए। 2019 के चुनाव में क्योंकि टेकचंद शर्मा भारतीय जनता पार्टी की तरफ थे, तो बहुजन समाज पार्टी ने यहां पर ब्राह्मण चेहरे सुरेंद्र वशिष्ठ को मैदान में उतारा, सुरेंद्र वशिष्ठ चुनाव हार गए। और अब 2024 के लिए सुरेंद्र वशिष्ठ एक बार फिर से बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट हैं।
यानी कि चारों चुनाव जो 2024 तक के लिए बहुजन समाज पार्टी ने जब ब्राह्मण समाज को प्रतिनिधित्व दिया, तो वही अब की बार भारतीय जनता पार्टी ने भी ब्राह्मण चेहरे को उतारा। सबसे प्रमुख बात यह है कि ब्राह्मण समाज को वरीयता देना, यानी कि पलवल और पृथला आपको साथ साथ जोड़ता चलूं, एक अलग वीडियो में आपसे जिक्र करूंगा उस बात का तो कि तीन विधानसभा लगातार इकट्ठी हैं जिनमें ब्राह्मण नेता को भारतीय जनता पार्टी ने अपना नुमाइंदा बनाया है। बल्लभगढ़ पंडित moolchand sharma, Prithla पंडित टेकचंद शर्मा और Palwal पंडित gaurav gautam। एक साथ तीन विधानसभा, ऐसा शायद पहली बार ही हुआ होगा। आपको क्या लगता है कि क्या इससे ब्राह्मण समाज गदगद होगा पूरे Palwal और फरीदाबाद लोकसभा का? क्या ऐसा करने से, यानी कि ब्राह्मण समाज के तीन तीन कैंडिडेट देने से, क्या ब्राह्मण समाज में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में कोई लहर या आंधी चलेगी? और आपको क्या लगता है कि क्या ब्राह्मण समाज अब की बार पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट करेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।